जै गुरुजी, शुकराना गुरुजी, सारी संगत को जै गुरुजी, आज मैं आप सबसे गुरुजी के लोटे के बारे में बात करूंगी, सारे कोशन्स के आंसर्स दूंगी, बहुत ही अच्छी इंफोर्मेशन दूंगी इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को लाइक करक और कमेंट्स में जै गुरु जी लिखना मत भूलना पहला कोशन गुरु जी का लोटा कैसे ब्लेस कराना है? संगत जी गुरु जी का लोटा बड़े मंदिर से ब्लेस कराना है हमारी फर्स प्रेफरेंस बड़े मंदिर से ब्लेस कराना ही होनी चाहिए दूसरा कोशन, गुरु जी का लोटा कौन से धातू का होना चाहिए संगत जी, गुरु जी का लोटा तामबे का, मींस कौपर का ही होना चाहिए तीसरा कोशन, लोटे का साइस क्या होना चाहिए संगत जी, गुरु जी के लोटे का साइस आपके उपर डिपेंड करता है, जो आप असानी से परचेस कर सको चौथा कोशन, अगर हम बड़े मंदर से बहुत दूर हैं, तो हम लोटा कैसे ब्लेस कराएं? संगत जी, अगर आप बड़े मंदर से बहुत दूर हैं, तो आप लोटे को आपके पास जो गुरु जी का स्वरूप है, वहां से खुद ब्लेस कीजिए, लेकिन फर्स प्रेफरेंस बड़े मंदर जाकर ब्लेस कराके आएं, वही रखें, ऐसा कभी ना सोचें कि खुद भी कर सकते हैं, तो ऐसा ही कर लेते हैं, कोशिश कीजिए, बड़े मंदर से ही ब्लेस किया जाएं, पांचवा कोशन, जिसके लिए लोटा ब्लेस करा रहे हैं, उनका जाना जरूरी है, संगत जी, अगर वह खुद जा सकते हैं लोटा ब्लेस कराने, तो बहुत अच्छी बात है, क खूप सारी blessings भी देंगे, अगर जादा serious हैं या नहीं जा सकते, तो कोई भी close friend या family member bless करा के आ सकते हैं, छटा question, क्या गुरु जी का लोटा पूरी family यूज कर सकती है, नहीं संगत जी, जिसके लिए लोटा bless कराया है, वही यूज कर सकते हैं, अगर घर में तीन लोगों के ल bless कराने ही पड़ेंगे, साथवा कोशन, क्या लोटा रोज यूज करना है, नहीं संगत जी, जितने दिन आपने decide किया है, उतने दिन ही यूज करना है, like 11 days, 21 days, 31 days, 51 days, आठवा कोशन, गुरु जी का लोटा कैसे clean करें, संगत जी, गुरु जी के लोटे को आपने साबुन से wash नहीं करना है, आपने उसको निम्बू से या कोईले की राग से clean करना है, बेटर है जिसके लिए लोटा है, अगर वो clean कर सके, तो वही करें, अगर नहीं कर सकते, तो घर का कोई भी member clean कर सकता है, 9. बड़े मंदिर में गुरु जी का लोटा कैसे bless कराते हैं, संगत जी, बड़े मंदिर में main hall में जाकर वहाँ सेवादार को बोल दीजे कि हमें लोटा bless कराना है, तब सेवादार गुरु जी की गद्दी के पास आपका लोटा रख कर bless करके आपको दे देंगे, और आपको वहीं साइड में खड़े होकर गुरु जी से प्रे करनी है, मैं जिनके लिए भी ये लोटा लेकर आई हूँ, उनका नाम लेना है और कहना है कि आप उनके लिए ये लोटा bless कर दीजे और उनके कश्ट उनकी बिमारियों को ठीक कर दीजे, फिर आप लोटे को घर ले आएए दस्वा कोशन, गुरु जी का लोटा खुद bless कैसे करें? लोटा लाकर जैसे clean करने के लिए बताया है clean कीजे और गुरु जी के आगे touch करके खाली लोटा रख दीजे और मंतर जाप चला दीजे और उनसे pray कीजे कि हम आ नहीं सकते बड़े मंदे, आप प्लीज ऐसे ही इस ल लोटे को bless कर दीजे और आपका लोटा bless हो जाएगा. ग्यारवा कोशन, गुरु जी के लोटे को bless करके कैसे use करें? संगत जी, कोशिश कीजे कि clean water लोटे में डाले, जमा किया हुआ पानी ना डाले, और जल से भरा हुआ लोटा गुरु जी के स्वरूप से touch करके रख दीज और फिर गुरु जी से pray कीजे कि गुरु जी, आप ये जल प्रशाद को bless कर दीजे और पूरी रात वो लोटा गुरु जी के पास touch करके रख दीजे, हो सके तो थोड़ी दिर के लिए मंतर जाब भी चला दीजे, और सुबा उठकर 50% आपने जल प्रशाद पीना है और 50% ज आप ग्लास में डाल कर भी पी सकते हैं, या आप डिरेक्ट लोटे से भी पी सकते हैं, पर कोशिश कीजिए कि लोटे को मूँ ना लगा कर पियें तेरवा कोशन 50% पानी नहाने के लिए कैसे डालें? संगत जी, पहले बाल्टी में लोटे का जल प्रशाद डालिए और फिर बाल्टी में पानी भरें, ताकि वो ब्लेस्ट प्रशाद बन सके और आप उससे ही नहाएं चौदवा कोशन लोटा, 11 दिन, 21 दिन, 31 दिन, 51 दिन यूज करने के बाद लोटे का क्या करें? संगत जी, जितने भी दिन हमने लोटा यूज करने के लिए मनत मांगी है, उतने दिन लोटा यूज करने के बाद उसको अच्छे से साफ करके, एक साफ जगा पर लोटे को अच्छे से संभाल कर रख दें, ताकि जब भी आपको उन्ही के लिए यूज करना हो, तो आप वह लोटा दुबारा से यूज कर सके I hope मैंने सारे answers दे दिये होंगे अगर तब भी कोई कोशन रह गया है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं मैं उसका answer कमेंट्स में रिपलाई करकी या फिर वीडियो बना कर जरूर दूँगी जे गुरुजी शुक्राना गुरुजी